Hello friends, welcome to Misha's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ Kashmiri Dum Aloo. Kashmiri Dum Aloo एक कश्मीर की डिश है, बट ये पूरे भारत में ही बड़े ही इंटरेस्ट से खाई जाती है। तो चलिए आज मैं आपको इसकी बड़ी ही Easy Recipe बताती हूँ और हम बनाना स्टार्ट करते हैं इसे। तो इसके लिए हमें चाहिए कुछ उबले हुए छोटे साइज़ के आलू। तो ये मैंने पहले से ही बॉईल करके रख लिए हैं और लिया है मैंने एक कटा हुआ प्याज जो कि मैंने इस तरह से पेस्ट बना के रख लिया है और एक कप लिया है मैंने दही और ले रही हूँ मैं ये सौंफ, सूखी लाल मिर्च और धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। इसके अलावा मैं ले रही हूँ ये गरम मसाला। तो करते हैं स्टार्ट इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने एक पैन गैस पर रख दिया है और उसमें दो बड़े चम्मच मैंने कुकिंग ऑयल को ले लिया है और जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाता है तो मैं इसमें ये बॉयल आलू इस तरह से रख दूँगी। तो बॉयल आलू को हमें शैलो फ्राई करना है, मैं इसे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। तो मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। तो मैं इन्हें तब तक फ्राई करूँगी जब तक इनका कलर अच्छा सा रेड गोल्डन ना हो जाए और इसको मैं बीच में एक दो बार इस तरह से पलट लूँगी। तो ये चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन हो जाते हैं। तो ये ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ, ये फ्राई हो चुके हैं तो। और अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो मैंने एक पैन ले लिया है, इसको गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। उसमें ले लिया है मैंने दो चम्मच ऑयल और मैंने इसमें जीरा डाल दिया है ये, और लाल मिर्च डाल दी है सूखी, और ये सौंफ भी डाल दी है। सौंफ इसमें आप ज़रूर डालिए, सौंफ का टेस्ट दम आलू में बहुत अच्छा आता है। तो मैं इसका पाउडर नहीं डाल रही हूँ, मैं सौंफ ही डाल रही हूँ। सौंफ से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एकदम स्मोकी फ्लेवर आता है इससे। तो अब मैं इसमें डाल लेती हूँ ये ऑनियन का पेस्ट और इसको मैं अच्छे से इसमें कुक कर लेती हूँ जब तक ये थोड़ा सा गोल्डन ना हो जाए। तो ये कुक हो चुका है ऑनियन पेस्ट। तो अब मैं इसमें मसाले डाल देती हूँ। एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी ये दही। तो ये दही मैंने ले लिया है, इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। मैंने आधा कप दही लिया है क्योंकि ये बहुत थिक है और यदि आपके पास इतना थिक दही नहीं है तो पूरा आप एक कप लीजिए। तो इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और ये मैंने डाल दी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा सा आता है।
और इस मसाले को मैं बहुत अच्छे से कुक कर लूँगी जब तक कि इसके आसपास ये ऑयल हमें ना दिखने लगे, जब तक इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए तब तक मैं इसको अच्छे से कुक कर लेती हूँ। तो ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है इस मसाले से। इसका मतलब ये है कि मसाला अच्छे से कुक हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी हमारे आलू जो हमने शैलो फ्राई किए हुए हैं, उस आलू को मैं इसमें डाल देती हूँ और इसको मैं पाँच मिनट तक अच्छे से कुक कर लूँगी। और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा पानी। तो मैं उसी दही की बोल से इसमें पानी डाल देती हूँ थोड़ा सा और इसे मैं कुक कर लूँगी दो तीन मिनट के लिए। तो ये dum aalu हमारे बनकर एकदम तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने टेस्टी दिख रहे हैं। तो इसको मैं सर्व कर लेती हूँ एक प्लेट में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने यम्मी और कितने मज़ेदार दिख रहे हैं हमारे dum aaloo. तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही Easy Recipe है। तो I hope कि आपको मेरी ये dum aaloo की रेसिपी की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।